जब आप लिखना शुरू करते हो साहित्य की किसी भी विधा में, चाहे कहानी हो या उपन्यास हो, तो वो जो तटस्थता और दूरी जो चाहिए अपने जीवन को देखने की, वो अपने आप आ जाती है। और साहित्य का जो पूरा करिश्मा है, जो जादू है, वो इसी में है। एक वो शेर है ना, कह के कुछ लालो गुल रख लिया पर्दा मैंने, कह के कुछ लालो गुल रख लिया पर्दा मैंने, मुझसे देखा न गया हुस्न का रुसवा होना। हुस्न को एकदम बेपर्दा देखना, जीवन को जैसी है वैसे देखो तो कभी कभी कुरूप दिखेगा। साहित्य एक पर्दा रख के उसको खूबसूरत और आम जीवन से उसको जोड़ता है। ये दूसरी चीज़ ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तभी तो पाठक उसको ग्रहण कर पाता है। तो वो इतना खूबसूरत और अच्छा होता है कि उसके बाद अगर आप सीधे, जैसे मैं आत्मकथा लिखूं या मैंने जो कोहरे में कैद रंग में अपने जीवन के बारे में लिखा, उसको मैं अगर आत्मकथा में सीधे सीधे कहूँगा तो वो बात नहीं आएगी। यहाँ तो सिर्फ अभिधा है, और कहाँ उपन्यास में अभिधा, लक्षणा, व्यंजना सभी चीज़ें आती हैं। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा रोल जो होता है वो स्मृति का होता है। एक बार जब लाल पीली ज़मीन प्रकाशित हुआ और मैंने धर्मयुग को भेजा उसको छपने को, तो भारती जी की चिट्ठी आई कि आपने बचपन की अपनी स्मृतियों को इतना टटका रखा है, बावजूद इसके कि प्रशासनिक जीवन का मुखौटापूर्ण जीवन जीते हुए, तो ये बड़ी ताज्जुब की बात है। तो ईश्वर की यही then होती है। ईश्वर जो साहित्यकार विशेष बनाता है तो उनमें दो चीज़ें ज़रूर ये डालता है, अतिरिक्त स्मृति और अति संवेदनशीलता। जो चीज़ एक आम आदमी अपने जीवन में या दूसरे के जीवन में ऐसे ही देख के गुजर जाता है, आगे बढ़ जाता है, वो साहित्यकार के जीवन में कटकटाती रहती हैं, टिकी रहती हैं।